हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आप सब आप सभी अपने घरों में स्वस्त होंगे मैं सोनी आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल ब्यूटी एंड फैशन इन इंडिया में तो आज मैं आप सभी के लिए लेकर आए हूँ दो बहुती सुन्दर से डिजाइनर लेंगो की कलेक्शन जिसमें एक चिकनकारी लेंगा और एक आएगा मिलर वख लेंगा दोनों ही लेंगे बोहुत सुन्दर है और आप सभी की रिक्वेस्ट के उपर ही मैं दोनों लेंगे लेकर आए हूँ तो अगर आपको इन में से कोई भी लेंगा पसंद आता है आप उसे परच जाएगी और जो customers मुझसे purchase कर चुके हैं उनके reviews भी आपको महाँ पर देखने के लिए मिल जाएगे जिसे आपको help हो जाती है कोई भी product purchase करने में तो सभी की details जो है description box में मैं डाल दूंगे आप check out कर लीजेगा तो शुरू करते हैं आज का वीडियो तो आज का जो first लेंगा ह जो है कुछ इस तना से आएगा बहुत ही प्यारा parrot green color का लेंगा है और बहुत हैवी mirror work में आएगा आप देख लीजे इसी तरह से storage pack में आएगा लेंगा open कर लेते हैं तो लेंगा जो है कुछ इस तना से आएगा इस लेंगे में आएगा एक टुपट्टा और blouse और एक बहुत ही प्यारा सा लेंगा तो first मैं आपको लेंगा दिखा देती हूँ लेंगे का जो first look है कुछ इस तरह से आएगा आप देख लीजिए ये लेंगे का look है लेंगे का जो flare है बहुत अच्छा है और color भी एक तम प्यारा सा डिफरेंट सा color है पैरेट ग्रीन color का लेंगा आएगा लेंगा जो है semi-switch condition में आएगा पूरा लेंगा रेडी है आपको just एक side की सिलाई लगवानी है बाकी कुछ भी करवाने के आपको ज़रूरत नहीं है कलीदार pattern में लेंगा बनाया गया है और heavy mirror work जो है पूरे लेंगे में किया गया है ये जो है artificial mirror का work है जो कि green color के thread के साथ ही किया गया है आप देख लीजिए इस तरह से mirror जो है green color की thread की और mirror work इतना heavy है कि आपको पूरे लेंगे में कहीं पर भी खाली जगा जो है नजर नहीं आएगी आपको नीचे flare तक इतना heavy work जो है पूरे लेंगे में दिया गया है क्योंकि इसमें silver golden जादा use नहीं किया गया है तो बहुत loud नहीं लगता है सिरम mirror जो है वो shine करते हैं जो कि देख लीजिए इस तना से इसका flare है लेंगे का जो fabric है silk दिया गया है soft silk है काफी shiny सा material है काफी soft material है जिसकी वज़े से color भी एक्तम bright लगता है आप देख लीजिए इसका जो work है मैं आपको थोड़ा close से दिखा देती हूं इतना heavy जो work है आपको पूरे लेंगे में दिया गया अंदर की तरफ जो है lining attach है और आपको can can भी दिया गया है और जो lining है उसमें भी आपको canvas दिया गया है तो आप देख लीजिए इस तरह से आपको यह first layer मिल रही है उसके बाद lining है उसमें canvas दिया गया है अंदर can can दिया गया है और एक और layer की lining दिया गया है काफी अच्छा flare ह है लहंगे का और Can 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 Canvass की वज़े से और भी राउंड में आता है तो आप देख लीजिए ये लहंगे का लुक आएगा और पैरेट गृर्ण कलर आजकल वैसे ही बहुत ज्यादा पसंद किया जा रहा है आप देख सकते हैं इसे के अज़ हैं इस का जो हाय है और गणांग कलिया और सभी कहलों सब्सक्राइब के सब्सक्राइब और सब्सक्राइब के सब्सक्राइब को है पूरा फॉरिण वाओ लुक वाइज लेहंगा एक्तम रॉयल है बहुत प्यारा लुक आता है और यह इसकी स्लीव दी गई है जो कि आप 3-4 स्लीव जो है इसमें बनवा सकती है इतना फैब्रिक आपको दिया गया है स्लीव के ओपर भी आपको इस तरह से मिरर वर्क दिया गया है यह स्लीव का डिज है और यह इसका बहुत ही प्यारे डीप नेक के साथ बैक साइड का डिजाइन आपको दिया गया है 44 बस साइज तक आप ब्लाव स्टिच करवा सकती है तुपट्टा भी सेम पैरेट करीन कलर में ही आएगा सोफ नेट का डुपट्टा है 2.5 मिटर में आएगा पूरे भी आपको डुपट्टे में मिरर वक दिया गया है तो डुपट्टा भी बहुत प्यारा बहुती स्टाइलिस सा बनाया गया है लुक बहुत सुन्दर आ रहा है बहुती ग्रैंड लहंगा है आप अपनी वेडिंग के किसी भी स्पैशल खास फंक्शन के लिए इसको वेर कर बेज ही जग किसी भी लहंगे के साथ जा सकते हैं आपको इन लहंगो की कोपी मार्किट में मिल जाएगी जो कि काफ्य चीप बनाई जाती है लेकिन जो लहंगे मैं आपको शो कर रही हूं ये एकड़म अवन क्वालिटी में बनाए जाते हैं बात करें फैपरिक की फ्लेयर लेंगा है आप मुझे इस वाइट कलर के चिकन कारी लेंगे के लिए बहुत जाद रिक्वेस्ट कर रहे थे इसी तरह से स्प्रोरिज पैक में आएगा ओपन कर लेते हैं ते लेंगा कुछ इस तरह से आएगा इस लेंगे में आएगा एक डुपट्टा और ब्लाउस और एक बहुत ही प्यारा वाइट कलर का चिकन कारी का लेंगा तो लेंगे का जो लूक है कुछ इस तरह से आएगा आप देख लीजी लेंगे का लूक है रेंगे का फ्लेर भी बहुत अच्छा दिया गया है जॉर्जट का लेंगा है सैमि स्रिच कंडिशन में आएगा प्योर वाइट कलर का लेंगा है और उसके उपर थोड़ा सा ओफ वाइट कलर का जो है वर्क किया गया है जो कि थोड़े रोज गोल्डन सीक्वेंस के साथ आएगा तो आप देख लीजे वाइट के उपर थोड़ा सा ओफ वाइट कलर का वर्क है जो कि नजर आता है अगर हम सेम वाइट कलर का ही करेंगे तो इतना नजर नहीं आएगा तो इस वर्क में आपको इस तरह से रोज गोल्ड कलर का सीक्वेंस ओचरी का वर्क मिलेगा और ये बीच में जो वर्क है चिकन कारी का वो ओफ वाइट थ्रेट के साथ किया गया है सेमि स्रिच कंडिशन में लहंगा आएगा पूरा लहंगा रेड़ी है आपको जस्ट एक साइड की सिलाई लगवानी है और कुछ भी करवाने की जरूरत नहीं है उपर की तरफ इस तरह से बैल दी गई है जहाँ पर आप डोरी डाल सकते हैं कलिदर पैटर में लहंगा बनाया गया है कलियां दिया गई है पूरी कलियों में हैवी इंब्रॉईरी का वर्क किया गया है और फ्लेर भी लहंगे काफ़ी अच्छा रख गया है यहां तक जो है आपको िसथरा से यह जो है जिग-जग-टाइब का चिकन-कारी का और यह जो है लहंगे का वर्क आएगा यह निचे की तरफ है और यह जो है उपर की तरफ आएगा पूरे लहंगे में काफी फिनिशिंग के साथ वर्क किया गया है बहुत हैवी वर्क है कहीं पर भी आपको फैब्रिक जो है नजर नहीं आएगा आप देख सकते हैं कितना हैवी व जिससे शाइन आ रही है फो सुन्दर लग रही है पूरा हैवी लहंगा है अंदर की तरफ लाइनिंग अटैच है जिसमें आपको चखासा कैन्वस दिया गया है और आपको कैन कैन भी इतना चोड़ा दिया गया है आप देख लीजिए फ्लेर में लहंगा काफी अच्छा लग है और काफी अफोडेबल भी है तो आप इसको फर्जेस कर सकते हैं बहुत अच्छी क्वालिटी में आएगा और लुफ वाइस भी बहुत सुन्दर है तो यहमारा लहंगा हो गया जिसको 42 वे साइज तक वेर कर सकती है अब आपको दिखाते हैं इसका ब्लाउस जो की सेम ज साइड से यह इसकी बैक साइड आएगी 42 वा साइज तक आप ब्लाउस स्टिच करवा सकते हैं और इसके साथ आपको फुल स्लीव दी गई है सबसे अच्छी बात यह है कि ब्लाउस में आपको फुल स्लीव दी गई है बहुत सुन्दर लगेगी आप देख लीजिए इतना ह स्टिच हो जाएगा यह इसका फ्रांट आएगा और इसके साथ ब्लाउस की बाजू भी पूरी इंब्राइडर है तो यह इसका ब्लाउस हो गया बहुत सुन्दर है और डुपट्टा जो है सेम जॉर्जट फैब्रिक में आएगा इस तरह से डुपट्टा दिया गया है और फोर साइड आपको इस तरह से वाइट कलर की ही बीड्स वाली लेस लगी होई मिल रही है और मिडल में भी पूरे डुपटे में बीड्स लगाए गए हैं जो की लॉक किये गए हैं कभी भी निकलने वाले नहीं है काफी सिंपल सोबर सा डुपट्टा है 2.5 में आएगा और जो इसका फैब्रीक है जो फैब्रीक है वो काफी फ्लोई माटीरियल है बहुत सुंदर लगेगी जैसे कि वाइट लहेंगा है ज्यादा तर गल्स ही वेर करती है तो आप इसको ऐसे नेक में ऐसे डालना चाहें तो ऐसे बहुत सॉफ्ट रहता है फ्लोई रहता है और आप अगर ऐसे हैंड पे फिला कर लेना चाहें तो भी बहुत अच्छा लगता है इसमें मोतियों की जो ये लेस लगी हुई है इसकी वज़े से इसका वेट जो है फ्लोई रहता है तो ये इसका डुपटा आएगा, आप देख लीजिए, तो ये हो गए दोनों ही लहंगे, दोनों ही लहंगे एकदम royal looking है, बहुत सुन्दर है, quality में A1 है, तो आप अपने taste के according, अपने function के according किसी भी लहंगे के साथ जा सकती है, आपको कोई complaint नहीं आएगी, तो मेरा personal favorite है white chicken का आपका कौन सा ज्यादा favorite है, मुझे comment करके जरूर बताईएगा, और आगयाने वाले वीडियो में किस तरह की collection लेकर आओ, वो भी आप मुझे comment करके बता सकते हैं, मैं कोशिश करूँगी, उस तरह की collection आपके लिए लेकर आओ, तो ये था आज का वीडियो, I hope कि आपको पस पसंद आया होगा, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं, तो चैनल को subscribe कीजिएगा, bell notification को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, और अपने friends and family के साथ share करना बिलकुल भी न भूलिएगा, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, till then, bye!